Good morning students, आज हम लोग मरकरी सेल के बारे में पढ़ेंगे पिछली ग्लास में हम प्राक्पिक सेलों के बारे में पढ़ रहे थे हमने सबसे पहले एएक प्रस्न पढ़ा था कि प्राक्पिक सेलों जित्तिक सेल में क्या अंतर होता है major difference जो है दोनों cello में वो ये है कि प्राक्मिक cello को अपन बार बार यूज नहीं कर सकते लेकिन जित्यक cello को जिनको हम battery नहीं कह सकते हैं हम बार बार प्रिक्ट कर सकते हैं उनको charge और discharge कर सकते हैं clear है प्राक्मिक cello में हमने दो example पढ़ने के लिए बोला था पहला था सुस्क cell जिसको हमने लेकलांसी cell भी बोला था और दूसरा cell हम ले रहे हैं mercury cell जित्यक cello में भी हम दो example पढ़ेंगे सीशा संसेक cell जिसको मैं LED storage battery भी कह सकता हूं और nickel cadmium cell cell या battery cello का सेनिकरम संयोजल ही battery कहलाता है इसलिए आप battery को cell भी कह सकते हैं क्लिए हैं तो हमारा आज का जो cell है वो प्रात्मिक cello में दूसरे एक्जम्पल है जिसको मैं नाम क्या दे रहा हूं mercury cell देखिए सबसे पहले mercury cell में इसमें आपको ध्यान क्या रख रहा है मैंने आपको पिछली क्लास में भी बताया था कि शैलों में आपको दो बाते मुख्यत है याद रख लिए एनौड किसका है कैथोड किसका है विद्धुत अब कट्टे कौन है एनौड पर अभी क्रिया कौन सी है कैथोड पर अभी क्रिया कौन सी है cell का विद्धुत वाख बल कितना होता है और cell किस काम में आता है यह छोटी-छोटी बाते जो है वो किस्तन मनती है इसे लोगे तो मरकरी cell में मैं कहूं आपको की एकत सेल का इंग निस्थित मैंने लीनियर डायग्राम मनाया है यह पाक्त है जिसको मैं जिंक अमलगम कह रहा हूँ जिंक अमलगम सुत्र हो जाएगा जिंक एज जिंक जिंक और वर्दी जातों के निक्स का यह क्या है इसका तौर जो किसका काम करेगा एनोड का काम करेगा इसके आंत्रिक भाग में एक पेश्ट भरा हुआ है इसके आंत्रिक भाग में इसके आंत्रिक अक्साइड का पेश्ट है जिसमें ग्रेफाइट की छण डूबी रहती है इसके ग्रेफाइट की छण डूबी रहती है यह एक जियों का पेश्ट है वह किसका काम करेगा ना कैफोड का क्लियर है तो यह अनोर्ड है और यह क्या हो गया कैफोड दो बात यह आपको जहां लगने थी जो विद्धु तब्गटे है यह मैंने आपको जो डॉटेट से मैं दिखार आओओ विद्धु तब्गटे के रूप में को एच के वाँच का मतलर क्या हो पोटेसियम हाइड्रोग्साइड तो पोटेसियम हाइड्रोग्साइड प्लस जिंक ऑक्साइड का जो पेस्ट है वो एजे इलेक्ट्रोलाइट टाम करता है विद्धूत अब घट्टे का का काम करता है यह सेल की बराबर थी तो मुख्या बात है क्या हो गई सेल जिंक का मदगम का इलोड एक्स जियो का पेस्ट जो है वो कैथोर का कारी करता है जिसमें गेफाइड की इच्छा डू भी रहती है विद्धूत अबगट्टे के उन्प में जिंक ऑक्साइड प्लस केवच का विशन रहता है यह तो इसकी बनावड थी इसकी जब कारी पढ़ना लिए पढ़ते हैं कारी पढ़ना लिए तो देखिए एनोर्ड कैथोर पर कौन सी अविक्रिया है तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि एनोर्ड पर कौन सी अविक्रिया होती है एनोर्ड पर और एनोर्ड किसको कहते हैं जिस पर कौन सी अविक्रिया होती है ओक्सिकल्ड एनोर्ड का काम को कर रहा था जिंक है तो जिंक अब अगदों का क्या होगा इसमें ओक्सिकल्ड तो देखिए जिंक प्लस है विध्व का बत्के में आए नोर्ड से आइड ट्रॉक्शीरां कहा है तो यहां से यह चंज हो जैब है नोर्ड फ्लस ⁡ प्लस ⁡क्स ⁡ फ्लस ⁡ दो येक्ट्रोन जिंक दोएक्ट्रोन रिगा लाईगा तो फिर यहां से oxygen कितरे है दो एक और एक दो तो यहां ओज कितरे होगी आवेस भी संटुलित है इधर माइनस दो आवेस है उदर भी माइनस दो आवेस है oxygen का मतलब क्या होाँ दो इलैक्ट्रो निखे कहाँ से ज्रिंक सी तो जिंक का क्या हो गया oxygen होगया ईको यहाँ पर zero oxidation state में था यहाँ NO यह क्यासे oxidation state में है plus two oxidation state में है डिक्तोर पर क्या होगा क्या होगा जहाँ अप्षैन होगा उस एंड को अपन क्या बोलेंगे कैफोड कैफोड कर क्या होगा तो कैफोड का काम कर रहा है तो तो यह जीओ का पेस्ट का काम कर रहा है ऐसले हैं कि निकले वे एलेक्ट्रून के थोड़ों पर स्फेप्ट किये जाए दो इलेक्ट्रून भी आ हम चोबत बेगा चाहर पां। कि एक और एक्सान लेना पड़ेगा बैलने के लिए दो उख सितना तो एक और एक दो इससे क्या गोगा अधिए डंसे अभीगिया लेंगें वह प्रया लेंगें तो यह कट जायें यह सब कट जायेंगें रह क्या जायएगा जेड़ एन प्लस एक्सजी ओ एरो का साइन एक्सटू से एक्सटू कर जायगा जेड़ एनो प्लस एक्सटू यह नेट से लबिक्रिया होगी परकरी से आप इन अभिक्रियाओं को देखकर इस बात कह सकते हैं क्या कह सकते हैं इन अभिक्रियाओं को देखने से आपको एक बात मालूँ पढ़ सकती है कि जब भी मर्करी सेल काम करता है मर्करी सेल जब काम में आ रहा होता है उस समय ऐसा कोई आयन उत्वपन नहीं होता जिसकी सांदरता बदलने से सेल की वोल्टता बदले इसी कारण क्या ZNO plus HD इसका मतलब सेल जो बोल्टता है वो नहीं बदलेगी क्यों नहीं बदलेगी क्योंकि कोई भी आयन है कोरम में नहीं है तो यह जो मरकरी सेल है यह हमें 1.35 V तो गी, 1.35V, कि इस से विद्ध धारा देता है, जो सेल है, वो 1.35V, अमें क्या देता है? इस ते विद्ध धारा देता है, अब इस से विद्ध धारा देने का मतलब क्या बाद? जो यह cell है वो 1.35 की वॉल्ट दा रखे ला dharamay यह वोल्ट दा कम जादा नहीं होगी क्यों की cell की अभिक्रियाओं में आप देखे कोई भी iron में है कोई भी iron नहीं है iron होता तो उसकी सांदरता बदलती बदलती तो वोल्ट भी change होती है इसलिए यह cell जो है वो एक पॉइंट 25 वोड़ की इस तरी विप्तुत धारा देता है क्लियर है अभी क्रिया मैंने आपको बता दी सबसे बड़ी बात आती है कि जब इस सैल कॉन काम में ले जब इस सैल काम में आ जाए उस समय के बाद इस सैल का करना क्या चाहिए इसको हर किसी स्थान पर नहीं पैकना चाहिए इसे इप्यूत स्थान पर पैकना चाहिए क्यों क्योंकि इस सैल में जो है वावर्ण में क्या पढ़िये देखिये और मर्करी जो है वो पर्यावन के लिए क्या होती हानी कारक होती है विसेली होती है इसलिए इस सेल को यूज़ में लेने के बाद हर जगा हर किसी जगा आपको नहीं भेक conscious ओके इससाल का जो यूज़ है वो कहा होता है सेल का यूज़ होता है साब ऐसे उपकर, जिसमें कम बोल्टता के उपकर. कम बोल्टता के उपकर. कम बोल्टता के क्या तो लिए उपकर. जैसे चैलिकूलेटर स्रवण यंद्र स्रवण यंद्र का मतलब समझे आप फिर मसीन जिनको कम सुनाई रहता है उसके कामों में मसीन लगी रहती उसमें भी सेल होता है कौन सा मर्कली सेल कैलिकुलेटर है स्रवण यंद्र है गड़ी है कैमरा है इंसब चीजों में मर्कली सेल को यूझ किया जा सकता है तो यह हमारी एक्जामपल में प्राभी सेल होगी है प्राथिक सेल हुए हमने दो एक्जामपल पड़े सुस्क सेल जो एक पुएंट दो से एक पुएंट पांच की दौटा दे रहा था और जिसको हमने लेक्तांसी सेल भी बोला था, उसके बाद हमारा सेल था मरकरी सेल, जो एक पॉइंट 35 स्मून की इस्थरी विद्धु धारा देता है, कम मोटदा के उपकरणों में जिसका प्रियोग होता है, ये दो सेल थे प्राथिक प्रगाई जिनको हम सिर्फ एक बार यूज जर सकते हैं, बार-बार इंको काम में नहीं ले सकते, उसके बाद हमार बाद आती है, सेकेंड दी सेल ओ, जित्ती एक सेल का एक परिवासा इसको हम बार-बार यूज कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं बार-बार यूज कर सकते हैं, सेकेंड दी सेल जितीए सैलों का ही दूसरा नाव होता जाएं क्या बैट लिए इनको मैं उतक्रमणिय सैल भी कहूंगा, मैंने आपको बताया था, क्योंकि बार-बार चार्ज और पिसचर्ज कर सकते तो इनको क्या भी कहता हूं, उतक्रमणिय सैल, इनमें भी रेड़ोक्स अभी क्रिया ही हो होती है लेकिन जो redox अभी करिया इन सेर्डों में होती है दोनों दिशाों में सम्पन होती है तो का मतलब क्या चार्ज ही हो सकते है और लोग सकते है तो फेर वह है कि सीवा संचाय कंऍक रो इसको मैं लेड श्टोरेज बैटरी नहीं कह सकता देखिए सीशा संसायक सेल में कम से कम तीन से पांस तीन चार पांस सेलों को सेनी क्रम में जोडा जाता है और इस प्रकार की बैटरी बनाई जाती है इसका जो डायग्राम है वो बहुत इंपोर्टेंट है इसकी चार्जी में होने वाली अविक्रिया है इसकी डिस्चार्जी में होने वाली अविक्रिया है दोनों भी प्रकार की जो अविक्रिया है वो इंपोर्टेंट है पहले हम सेल की बनावर पढ़ेंगे सेंग की बनाव पड़ेंगे तो सीचा संजायक सेंग हमारा टॉपिक है केपिटल की हमारा टॉपिक है सेकेंड्री सेंगो में सीचा संजायक से देखिए ये एक आयता कार पात रहे है इस आयता कार पात्र रहे है संजायक में हम पुछड़ लेंगे एक एक कि दो कि चार पांच तो हमारा जो सेल है वो इतना सा बन देगा ठीक है ये तो छड़ है ये तीन छड़े लोट का काम करेगी और ये तीन छड़े लोट का काम करेगी मैं को डारक कर देता हूं बिन करने के लिए आंब सा बटा बाता हुआ ओ़े तीन छोटे है आंब तenne आंब यह जो तीन छड़े हैं वान टू थ्री एकांत्र क्रम से यह स्पंजी लेड है साँ यह क्या है यह इस्पंजी लेड सीसा और यह किसका काम करें के छड़े यह काम करें की एनोर्ड का जो इस्पंजी लेड है इस्पंजी लेड की जो छड़े हैं वो इनोर्ड काही करें और यह तो छड़े हैं यह तो छड़े हैं यह काम करेंगी इसमें क्या है पीवी एस्पी की तो जाली है जाली लेड दाटू और एंटिमनी दाटू की मिस्ट दाटू की तो जाली बनी नहीं और जाली में वरावा क्या है पीवी ओडू लेड आकसाइड जो किसका काम कर रहा है कैस्पोर्ट का तो विद्धू तब गट्टे के रूप में तनू एस्पू एस्पो को 38% का जो सोल्यूशन है वो यूज आ रहा है जिसको जो HDM4 को नहीं जाने हम सहर है भो तो क्या कहते है थि मैंठी का पानी बदला कर दाएं HDM4 बदला कर दाएं तो जो विद्धू परट्टे है यह है टनू рипू एस्टू एस्फो फोर किसका काम कर रहा है विद्दुत अबट्टे का गेर है दायग्राम को समझी आप ए दायगराम को समझी आप ए दायगराम को समझी आप ए इस्पंजी लेट ताकी जो है उसकी तीन चड़े है वान टू थ्री यह किसका काम कर नहीं है एलोड का कैथोड में जो तीन चड़े है वान टू थ्री यह क्या है लेट और एंटिमिनी में सदातों की जाली वनीवी है उस जाली में क्या भरावा है पीवी ओटू लेड अकसाइड वो किसका काम कर रहा है कैथोड का तनु एट्स्टु एसोफोर 38% सांद्रता जो है वो इसमें इनोर के तो कैथोड की जो प्लेटे हैं एनोर की तीन प्लेटे हैं बान टू त्री इनको एक कान त्रपा मों से रख़ा दा या तो ऑन राट्रय नहीं हो हैось है इसलिए मंद्या पे प्लास्टिक की सीथ लगाई जाती है ताकि ये छड़े जो है वो एक दूसरे के टक्स में नहीं आए ये प्लास्टिक की सीथ है जो क्यों लगाई जाती है ताकि छड़े आपस में टक्स नहीं हो इन प्लेटों के मध्याज़ प्लास्टिक की सीट लगी रहती है तो यह आपस में संपर्ग में नहीं आती है जब यह सेल यूज करते हैं यूज होड़े का मतलब क्या हुआ जब इस सेल को काम में ले रहे होते हैं इसको मैं क्या कह सकता हूं क्या करना क्या कह सकता हुं निरावेशित प्रक्रम में निरावेसित प्रक्रम का मतलब क्या हुआ जब मैं सेल को काम में ले रहा हूं सेल से मैं धारा ले रहा हूं सेल हमें धारा दे रहा है जब उसको डिस्टार्ज कर रहे है तब क्या होगा निरावेसित प्रक्रम में देखी क्या है आपको एलोड और कैथोड लगबग ध्यार है कहीं कोई दिक्कत नहीं है, कहीं कोई दिक्कत है, नहीं आपको, तो इसमें देखें आपको, एनोड किसका था, इस्पंजी लेड का, पीबी का था, यार करने का तरीका बता रहा हूँ आपको, एनोड लेड का था, विद्धुत अगट्टे में कौन से आएं है, सलफेट आए तो SO4 2- ठीक है तो ये बढ़ जाएगा PB SO4 प्लस 2 electron ये 2 electron कहां से निकले है ये इस PB से निकले है PB से जब 2 electron निकल जाएगे तो PB प्लस 2 बढ़ जाएगा और PB प्लस 2 SO4 2- से निक्षन करेगा क्या बढ़ जाएगा PB SO4 समईकर नमबर 1 ये तो किस पर हो रहा है प्रक्रम ये प्रक्रम हो रहा है एनोल पर कैथोर्ड पर क्या होता कैथोर्ड पर क्या होता कैथोर्ड किसका बनावाता PB SO4 डिजाई में क्या बनावाता PB O2 मतलब लेड ओक्साइड बनावाता अब लेट ऑक्षैड यहां बगा हुआ है तो देखिए वह यह थड़ी है तो एस्टो एस्टोपोर में डूबी भी है दो इलेक्ट्रोन यहां सेट किये जाएगी जो एनोर्ड से निकले है वो कैथोर पर तो आएगी यहां भी क्या बढ़ेगा पीबी एस्टोपोर यहां पीबी कितना है प्लस चार ऑक्षिडेशन इस्टेट में है प्लस चार में यहां पीबी कितना था जीरो यहां प्लस दो तो जीरो से प्लस दो का मतलब दो इलेक्ट्रोन चलेगे ऑक्षिकन यहां चार की कमी थी अब दो की कमी इसका मतलब यहां दो इलेक्ट्रोन लेग है तो टू एच्टू है क्लियर रहे हैं अब स्कोंकि अमली माध्यम है अमली क्या इसमें माध्यम अब जब माध्यम अमली है तो उदर कितने हाइड्रोजन होगे चार हाइड्रोजन के लिए क्या किया जाएगा बताओ चार हाइड्रोजन के लिए किया जाएगा हम चार हाइड्रोजन लगाएंगे क्या लगाएंगा इसमें 4ошड दो दूरी 4 तो इधर क्या लगेंगे हैं लगाएंगे इधर 4H एप्स पलस अब आवेस0 एक नवं कहीं कोई जिटकत नहीं है कहीं कोई जिटकत नहीं है दोनों को जोड़ दीजिए तो नेट से नजित्री आ जाए लिएगए देखिए ये तो कट गया यह 2SO4 है, यह 4 हाइडोजन है, दोनों मिलकर क्या पुझाएंगे, 2H, 2SO4, एक SO4 को दो हाइडोजन सी, यहाद 2SO4 है, तो कितने हाइडोजन है, तो देखिए, इसको लिखी, PB प्लास, PBOD, यह दोनों लिखी, प्लास, इसको, इसको, इसको मिला दीजी, तो यह क्या बन 2H, 2SO4, यह दोनों मिला दीजी, तो 2PVSO4, प्लास, 2H, 2, क्लियर है, मेरे कहने का मतलब क्या हुआ, कि, एडोड, और कैथोड पर होने वारी अभीद्रिया, कि बाद हम नेट से अभीद्रिया हम लिखते हैं, तो पता ज़दा कि जो निजावेशित प्रक्रव होता है, जब हम सेल को डिस्चार्ज कर रहे होते हैं, सेल को मुकाम में ले रहे होते हैं, तो एडोड और कैथोड दोनों ही प्लेटों पर क्या जमा हो जाता है, लेड सल्फित, जब हम सेल को डिस्चार्ज कर रहे होते हैं, तो एडोड तथा कैथोड दोनों ही प्लेटों पर क्या जवन हो रहा है Pbso4, clear है, इसी प्रक्रण को आपको विप्रीत तरीके से दोरांना है, जब हम cell को काम में ले रहे होतें, तो cell के load-by-kathone पर क्या जवन हो रहा है Pbso4, धीरे-धीरे जब हम इसको charging करेंगे, तो ये दोनों वापस इसमें change हो जाएंगे, फिज इन दोनों में चेंज हो जाएंगे पर क्या होगा जब हम चार्ज करेंगे तो सारा PBSO4 जो डिस्चार्जी में जमा हुआ था वो वापस वहां से उठ नहीं पाता तो दीरी दीरी प्लेटों पर PBSO4 जमा ही रह जाता है जमा ही रह जाता है तो एक समय बाद आपको प्लेटे चे तो यह आवेशित में क्या होगा हम धारा देगÝ सेल को चार्ज करेंगे सेल किहारा देग रिखा में दोनों जो दोनों दोनों वादल दोन ऑदुड द मन जाएं गया पेटार आपेटरर क्या जाएंगा ऊतो तो इसी प्रक्रम में मैं टॉटल एक साथ लिख सकता हूँ, क्या कि जो नेट से लविक्रिया डिश्चार्जी में हो रही है, चार्जी में इसका क्या होगी, विप्रीज, क्योंकि चार्जी में डिश्चार्जी का क्या है विप्रीज, तो सिर्फ आपको साइन चेंज करना है उसको उल्टा करके लिख रहा है, 2PBSO4 प्लास 2H2, PB प्लास PBO2 प्लास 2H2SO4, यह कहां कि अभित्रिया हुए, चार्ज रहा हुए, तो जैसी चार्ज करेंगे अपर बैटरी को, तो छडों पर वापस क्या जमा हो जाएगा, PB और PBO2, जब डिस्चार्ज कर रहे होते हैं, तो दोनों यह चडों पर क्या जमा होता है, PB SQ4, तो इस तरहें डिस्चार्ज में जमा हुआ, PB SQ4, चार्ज रिन में वापस वाह से एट जाता है, लेकिन बहुत लंबे समय बाद, जमा हुआ, PB SQ4, वापस इसमें चे sommा नहीं हो पाता, तो प्लेटों पर जमा ही रहना रह जाता है थोड़ा थोड़ा PBSO4 एक समय साता है जब प्लेटों पर इतना PBSO4 जमा हो जाता है कि ये वाली रेक्षन नहीं होती मतलब बैटरी क्या करना बंद कर देती है चार्ज होगा बंद कर देती है क्यों? क्योंकि जमावा PBSO4 वापस reverse की सभिक्रिया में यूज नहीं हो पागा तो जब बैटरी प्लेटों पर PBSO4 जमा हो जाएगा तो हम क्या बोलेगे? कि बैटरी चार्ज नहीं हो रही बैटरी क्या नहीं हो रही? चार्ज नहीं हो रही इसलिए प्रेटों को क्या करना पड़ेगा बतलवा कि हमें लाना है ठीक है इसमें आपको याद ही रखना है कि एनोर किसका है कैथोर किसका है विदुतवगट्य क्या है चारजी में डिसारजी में कौन से विक्रिया है कहां होती है विदुतवगट्य कोन है इस सेल को यूज़ करते हैं, इस वर्डर के रूप में, ठीक है, टेक्टर में, गाड़ियों में बैटरी यूज़ होती है, उसी से संस्याइक सेल यूज़ होती है, और इस सेल की जो चार्जी और डिस्चार्जी जो रिक्सन है, वो सबसे इंपोर्टेंट है, ओके, नेस्ट क्लास में हम निकल केडियम सेल के बारे में बढ़ेंगे ओके थेंक्स टेंड्स